दशेहरा से पहले भारतिये शेहर बाजार में गिरावट का सामना किया और आज भी सेंसेक्स और निफ्टी में नुकसान की संभावना है, जबकि अमेरिकी शेहर बाजार उच्च स्तर पर बंद हुए हैं. एशियाई बाजारों में मिला जुला कारोबार दर्ज किया गया है, चीन के प्रोथसाहन योजनाओं के बीच. आज 25 अक्टूबर 2023 को भारत में चांदी का मूल्य प्रति किलोग्राम 71,659 रुपए है. होनासा कंस्यूमर की पेरेंट कंपनी मामा ए अर्थ का IPO 31 अक्टूबर को सब्सक्रिप्शन के लिए खुलने वाला है, जिसमें उन्होंने 365 करोड रुपए के फ्रेश एक्विटी शेयर जारी किये हैं, और यह OFS के तहत और बिक्री की जाएगी. कोका कोला ने तीसरी तिमाही में अपनी नेट इंकम में बहतरी दर्ज की, जब उनके revenue और organic revenue में व्रिद्ध हुई. कंपनी ने कीमतों में बढ़ोतरी की है, जबकि उनकी volume growth में बढ़ोतरी दर्ज की गई है. Bombay High Court ने Delta Corp के खिलाफ 16,195 करोड रुपए के tax notice पर रोक लगाई है, जिसमें कंपनी के खिलाफ tax notice जारी करने को बंद करने का आदेश दिया गया है. Delta Corp के पास DG GST से 23,000 करोड रुपए से अधिक के tax payment notice है. आज 25 October 2030 को भारत में 24 कैरेट के लिए सोने का मूल्य 10 ग्राम पर 61,840 रुपए है.